हेलो दोस्तो आज इस वेडियो में आपको मधानी मोटर की कनेक्षन करना बता हूंगा, किस तरह से कनेक्षन किया जाते बहुत ही इस सिंपल Betweenquentry टरीके से बताऊँगा आपको एक बार मगर में समझ में आ जाए है किस तरह से कनेक्षन होते आप यह देख बनाया है और जो दो यह ब्लैक के यह दोनों एक स्टार्टिंग का एक रणेंग का है आप यह देख रहे हैं इसमें दो स्विच लगे हुए हैं यह पूरी केवल है यह मैंट पावर की केवल है तो आप को मैं बताओं कि किस तरह से इसके connection किये जाते हैं जो पहला wire है वो on off बाले switch कि किसी भी एक point में लगा दें जैसे हम इसको एक point में लगा देते हैं यह on off बाला है और दूसरी तरफ का है जो switch वो round बदलने वाला है आप जिस तरफ चाहिए उस तरफ उसको घुमा सकते हैं तो हमने एक point पर पावर का एक wire connect कर दिया है और जो दूसरा है वो इस three pin के जो यह switch है इसके center में देना है दूसरा wire यह power वाला है man जो power आता है एक phase का आता है एक दूसरा न्यूटल आता है अर्थ का तो आप देख रहे हैं और आप बाले के किसी भी एक point पर एक wire लगा देना है और दूसरा जो three pin वाला switch है उसके center में लगा देना है अब हमने यह दोनों power वाले दोनों wire connect कर दिये हैं एक और बाले switch में कर दिया और एक राउंड बदलने वाला switch में connect कर दिया है अब आपको मोटर से जो तीन wire निकले हुए है इनमें सबसे पहले capacitor को connect करना है यह 3.15 का capacitor है यह जो black दो wire है एक running का है एक starting का है तो दोनों में हम connect कर देते हैं दोनों को connect कर दिया है हमने इस capacitor में इसके बाद में जो यह रैड वाला wire है जिसको हमने common बनाया है इसको आप ध्यान से देखें कहां पर इसको connect करना है यह गड़बल नहीं होना चाहिए जो हमारा on-off बाला है स्विच यह आप देख रहे हैं इसके दूसरे पॉइंट पर यह common वाला वायर जोइंट कर देना आप देख रहे हैं यह रैड वाला वायर जो on-off बाला स्विच है उसके दूसरे पिन पर हमने connect कर दिया बांकी की जो यह capacitor वाले दो वायर है यह हम थ्री पिन वाले स्विच के दोनों तरफ एक एक जोइंट कर देंगे यह हमने एक साइड में जोइंट कर दिया capacitor वाला यह अब दूसरी तरफ जोइंट कर देते हैं इसको कि यह दूसरी तरफ बाला वी जोइंट हो चुका है इसको टाइट कर देते हैं नट को दोस्तों यही पूरा कनेक्शन होता है इसमें और कुछ भी नहीं होता है आप देख रहे हैं जो यह थ्री पिन वाला है उसके सेंटर में मैं पावर का वायर दिया है और टू पिन वाल सायट में हमने सब्सक्राइब है आप अजहां केडिक of the सपी नुन कर के दिखा को धुछनकाव के बदस्ाधा अब तर श pourquoi कि व्हें आप यह सकते हैं इसके निट टाइट कर देते हैं थो नठ लगे होते हैं इसके बाद में आपको चला कर देखते है दोस्तो इसके बाद जो नेक्स्ट वेडियो आए कि बहुत ही सिंपल कनेक्शन होते हैं इसके अगर एक बार आप समाझ ले तो कभी भूलेंगे ही नहीं दोस्तों अगला वीडियो जो आएगा वो मदानी मोटर का रिवाइंडिंग का होगा उसमें आपको पूरा दिखाए जाएगा किस तरह से कौल बनाई जाती है किस तरह से उसको वाइंड किया जाता है सारी पूरी इंस्टॉलमेट दखा जाएगी आपको शुरू से लेके अंड तक यह छोटे सी वेडियो मैंने आपको कनेक्शन के बारे में बताया है दोस्तों अगर आपको वेडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में जरूर सेयर करें कमेंट करें लाइक करें और अगर कोई भी आपका कुश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं बेजज़क आपके हर सवालों को जवाब दिया जाएगा दोस्तों अगर आपको इसी तरह के और वेडियो देखना हो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें टेक एन एसके एलेक्ट्